दोस्तों, अगर आप भी एक Android phone यूज़र हैं तो आपने भी APK फाइल्स के बारे में ज़रूर सुना होगा। ये फाइल्स क्या होती हैं, इनका यूज़ क्या होता है और आप इन्हें download कैसे कर सकते हैं, ये सब बताएंगे इस video में। पर शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, APK file का मतलब होता है Android पैकेज किट। ये एक फाइल फॉर्मेट होती है जिसे Android use करता है अपनी ऐप्स को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए और इंस्टॉल करने के लिए। अगर आपके पास कोई विंडोज़ मशीन है और आपने कभी कोई सॉफ्टवेयर download किया है तो उसका जो फाइल फॉर्मेट होता है वो डॉट ई एक्स ई होता है। वैसे ही Android में भी जो फाइल फॉर्मेट होता है वो APK होता है। दोस्तों, अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसे यूज़ क्यों करते हैं। मान लीजिए कोई ऐसी ऐप है जो लीक हो चुकी है पर प्ले स्टोर में अभी अवेलेबल नहीं है, तो उस ऐप का आप APK file download करके अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हैं। वैसे ही मान लीजिए कि कोई ऐसी ऐप है जो प्ले स्टोर में अवेलेबल ही नहीं है पर उस ऐप को भी आप यूज़ करना चाहते हैं तो उस ऐप की आप APK file download कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। और मान लीजिए कि कोई आपकी बहुत अच्छी ऐप है जो हमेशा आप यूज़ करते हैं पर उसका कोई लेटेस्ट वर्जन आया है और आप उसे यूज़ नहीं कर पा रहे, मतलब आपको अच्छी नहीं लग रही है वो ऐप, तो आप उस ऐप का पुराना वर्जन download कर सकते हैं APK file से। तो दोस्तों, ये थे इसके यूजेस। अब चलते हैं इसे download कैसे करना है उसकी तरफ।
दोस्तों, APK file download करने से पहले हमें सबसे पहले अपने Android phone में थोड़ी सेटिंग्स में चेंजेस करने होते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमें जाना होगा सेटिंग्स में और फिर जाना होगा ऐप्स में। मैं आपको बता दूं कि मैं जो Android वर्जन use कर रहा हूं वो है Android वर्जन 9। अगर आपका कोई और वर्जन है तो अल्टीमेटली हमें जाना एक ही जगह है, पर तरीका अलग हो सकता है। ऐप्स में जाने के बाद हमें क्लिक करना होगा इन तीन डॉट्स में और फिर क्लिक करना होगा स्पेशल एक्सेस में। दोस्तों, इसके बाद आपको क्लिक करना होगा इंस्टॉल अननोन ऐप्स में। यहाँ पे जिस ब्राउज़र में आप APK files download करना चाहते हैं उस ब्राउज़र में क्लिक करके उसे परमिशन देनी होगी। परमिशन नहीं देंगे तो आप इस ब्राउज़र में APK files download नहीं कर सकते हैं। परमिशन देने के बाद आपको जाना होगा उस ब्राउज़र में। दोस्तों, ब्राउज़र में जाने के बाद आपको उस ऐप का नाम टाइप करना होगा जिस ऐप को आप download करना चाहते हैं। और मैं आपको बता दूं कि apkmirror मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि apkmirror एक अच्छी रिलायबल वेबसाइट है जहां से आप APK files download कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप कोई अननोन सोर्स से APK files download करते हैं तो वायरस आने का ख़तरा होता है और साथ में बहुत सारी एक्स्ट्रा फाइल्स भी download हो जाती हैं। तो आपको ऐसे टाइप करने के बाद अपनी ऐप का apkmirror में क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों, आपको इसके पुराने वर्जन जितने भी है वो दिख जाएंगे और उनकी APK files download करने का ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पर download में क्लिक करने के बाद जब आप क्लिक करेंगे तो ये फ़ाइल download होना स्टार्ट हो जाएगी और आपको ये फ़ाइल आपके ब्राउज़र के download सेक्शन में दिख जाएगी। कुछ इस तरीके से download हो जाएगी। अभी आपकी जो ऐप है ऑलमोस्ट इंस्टॉल हो चुकी है, बस आपको इस APK file में क्लिक करके इसे इंस्टॉल की परमिशन देनी होगी। जैसे ही आप इंस्टॉल में क्लिक करेंगे तो ये ऐप ऑटोमेटिकली इंस्टॉल आपके फ़ोन में हो जाएगी। देखिए, ऐप सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। यहाँ से आप ओपन भी कर सकते हैं या डन कर सकते हैं। डन करने के बाद अगर आप देखेंगे तो ये ऐप जो मैंने इंस्टॉल करनी चाहिए थी सॉकर स्टार्स, ये download हो चुकी है सक्सेसफुली। कई बार ऐसा होता है कि आपको फेलियर के मैसेज आते हैं। अगर आपकी APK files fail होती हैं तो आपको उसे डिलीट करके नई APK file download करनी होगी।
दोस्तों, ये था हमारा आज का video. कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक और शेयर भी कर सकते हैं।